नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल Man Ki Chahat पर। दोस्तों आज 27 अक्टूबर शुक्रवार के दिन शुक्रवार के दिन के चार विशेष उपाय आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाला है, जो कि आपको आज ही के दिन करना है। देखिए कल है पूर्णिमा का दिन और पूर्णिमा के पहले इस चतुर्दशी पर देखो, चतुर्दशी का वैसे तो क्षय हो गया है क्योंकि आज त्रयोदशी तिथि भी है, तो देखो आज का ये जो उपाय है बहुत ही ज्यादा खास होने वाला है। आज शाम को महालक्ष्मी के निमित्त आपको मात्र एक deepak का एक विशेष उपाय करना है जो आपके जीवन के दुर्भाग्य को दूर कर देगा। देखिए अब जो जो भी उपाय जाएंगे विशेषकर महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आएंगे, क्योंकि देखो शरद पूर्णिमा से लेकर के हम देखे धनतेरस देखते हैं, दिवाली तक देखते हैं, तो महालक्ष्मी के विशेष उपाय आते हैं और महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए हमें उपाय ही करना चाहिए। तो आज शुक्रवार के दिन से ही हमें महालक्ष्मी को याद करना चाहिए। शुक्रवार का दिन विशेषकर शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए होता है और शुक्र ग्रह जीवन में धन सम ऐश्वर्य कीर्ति की प्राप्ति कराता है। जिसका भी शुक्र ग्रह मजबूत होता है उसके जीवन में कभी भी धन संपदा की कमी नहीं होती है। इसीलिए शुक्रवार का दिन विशेष शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए होता है, जो हमारे जीवन में सुख शांति देते हैं, ऐश्वर्य की प्राप्ति कराता है। इसीलिए हर व्यक्ति के जीवन में उसे शुक्र को मजबूत करना बहुत जरूरी होता है ताकि उसका जीवन भी सुखमय बीते। तो आज का ये जो वीडियो है पूरा बहुत ही खास होने वाला है। विशेषकर शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए होगा, धन की प्राप्ति करने के लिए होगा और बहुत ही आसान से उपाय होने वाला है। मात्र इस वीडियो के माध्यम से हम आपको चार महा उपाय बताएंगे। बहुत ही आसान से उपाय हैं, इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना था कि आपका जीवन सुख समृद्धि से भर जाए। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव की यदि आप सच्चे भक्त हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए चार जो उपाय है, विशेषकर सबसे पहले जो उपाय होगा वो शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए होगा। दूसरा जो उपाय होगा वो होगा हरी इलायची का, जो कि धन संपदा को बढ़ाता है। तीसरा उपाय लंबी का deepak, जो कि सुख समृद्धि बढ़ाता है। और चौथा उपाय विशेषकर जिन लोगों के जीवन में कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है, धन संबंधित परेशानियां बहुत ज्यादा है, तो वो तोता उपाय कर सकते हैं। बहुत ही आसान से उपाय होने वाला है। देखिए सबसे पहला उपाय, यदि आपको ऐसा लगता है कि आपका जो शुक्र ग्रह है वो कमजोर का है, आपने कई जगह कुंडली दिखा रखी है और आपका जो शुक्र है वो मृत का है, नीच का है, तो आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए। विशेषकर शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए यदि आपका शुक्र ग्रह पहले से ही मजबूत है तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। देखिए करना क्या है, मात्र एक बेलपत्र लेना है। अब देखो बेलपत्र खंडित तो लेना ही नहीं है। अगर बेलपत्र नहीं मिल पाते हैं तो भगवान शिव के ऊपर चढ़े हुए बेलपत्र का आप उपयोग कर सकते हैं। शुद्ध जल डालकर के मात्र एक बेलपत्र लेना है और उसके साथ में आपको 11 चावल के दाने लेना है।
आगे आपको मैं चावल के दाने खंडित नहीं होने चाहिए, ठीक है, और साथ में तांबे के पात्र के अंदर जल लेना है। मात्र ये तीन चीज लेना है, बेलपत्र, तांबे के पात्र के अंदर जल और 11 चावल के दाने ये ले जाना है आपको भगवान शिव के मंदिर में। अब ये जो उपाय है विशेषकर पूज्य गुरुदेव के अनुसार प्रदोष काल के समय ही आपको करना है। अब प्रदोष काल सूर्यास्त से पहले शुरू हो जाता है और सूर्यास्त के बाद तक रहता है, यानी कि डेढ़ घंटे का जो समय है, इस समय में अगर आप ये उपाय करते हैं तो सर्वोत्तम होता है। क्या करना है, भगवान शिव के मंदिर में आपको जाना है। अब जो तांबे का पात्र है जिसके अंदर जल है, उसके अंदर आपको 11 चावल के दाने डालना है और ये चावल के दाने खंडित नहीं होना चाहिए, ठीक है। 11 चावल के दाने आपको जल के पात्र के अंदर भगवान शिव के सामने ही डालना है। आप एक एक बात को बिल्कुल ध्यान से समझना, भगवान शिव के सामने ही आपको डालना है और बोलना है ओम नमः शिवाय। देखो स्क्रीन पर आपको ये मंत्र मिल जाएगा। इस मंत्र का जाप करना और एक चावल का दाना जल के पात्र के अंदर डालना। इसी प्रकार से 11 बार मंत्र का जाप करना और 11 चावल के दाने आपको जल के पात्र के अंदर आपको डाल देना है। देखिए अब इस उपाय को समझना है। आपका जो सीधा हाथ है, हथेली है, हथेली के ऊपर आप जो एक बेलपत्र लेकर के आए हैं वो बेलपत्र आपको रख देना है। अब देखो कैसे रखोगे, वाला जो हिस्सा होगा वो आपके हाथ इस पर होना चाहिए, ठीक है। चिकन वाला साइड ऊपर होना चाहिए। बेलपत्रिका अब इसी के ऊपर ये तांबे का पात्र रखना जिसके अंदर जल है और जिसके अंदर आपने 11 चावल के दाने डाले हैं। अब ये जो हाथ है इसी हाथ से आपको देखो नीचे बेलपत्र होना चाहिए। इसी हाथ से भगवान शिव के शिवलिंग का आपको अभिषेक करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए शुक्रेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए देखो स्क्रीन पर आपको मिल जाएगा शुक्रिया महादेव, ठीक है। जिस प्रकार से आपने ये अर्पित कर दिया, अब जो तांबे के पात्र के अंदर चावल है वो आप वो आप निकाल करके भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है। अब ये तांबे का पात्र आपको अलग रखना है और जो नीचे आपके हथेली में जो बेलपत्र है उस बेलपत्र को आपको माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर आपको चढ़ा देना है। कैसे चढ़ाएंगे, चिकना वाला जो हिस्सा होगा वो माता अशोक सुंदरी वाले पर स्पर्श होना चाहिए और जो डंडी का हिस्सा होगा वो जलाधारी की तरफ होना चाहिए। आगे आपको बात सच में हाथ में रखा था तो खरदूरा वाला हिस्सा आपके हाथ पर इस पर सो रहा था, लेकिन अपने माता अशोक सुंदर वाले स्थान पर रखा है तो चिकना वाला जो पत्र का जो हिस्सा है वो इस पर होना चाहिए। तो इस प्रकार से ही उपाय गणना माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर धन संपदा की कामना करते हुए ये सुंदर साहब पहला उपाय आपको करना है जो कि आपके शुक्र ग्रह को मजबूत करता है। तो ये हो गया पहला उपाय, बहुत ही आसान से उपाय धन संबंधित परेशानियों को दूर करने के लिए। अब दूसरा उपाय आपको क्या करना है, मात्र एक हरी इलायची लेना है और एक स्टील के पात्र के अंदर दो चम्मच कच्चा दूध डालना और शुद्ध धन मिला देना और साथ में आपको तांबे के पात्र के अंदर चल लेना है।
ठीक है, ये तीनों चीज लेकर के भगवान शिव के मंदिर में आप आपको जाना है शुक्रवार के दिन। देखिए शुक्रवार का दिन होता है देवी को समर्पित और हरी इलायची जो है माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है और हरी इलायची धन को खींचने का काम करती है। तो आपको क्या करना है, ये एक हरी इलायची आपको साबुत हरी इलायची हर ये आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है। आप जैसे ही अर्पित करेंगे उसके बाद देसी हरी इलायची के ऊपर एक लोटा कच्चा दूध अब लेकर क्या है, कच्चा दूध और जल, ध्यान रखना दो चम्मच कच्चा दूध मिलना चाहिए। उसके ऊपर पूरा जल भर देना चाहिए और वो आपको हरी इलायची के ऊपर अर्पित कर देना है। श्री शिवाय का जाप करते हुए जैसे हरी इलायची के ऊपर कच्चा दूध अर्पित होता है और कच्चा दूध भगवान शिव के शिवलिंग पर स्पर्श होता है, वैसे आपके जीवन की धन संबंधित परेशानियां दूर होना शुरू हो जाती है। तो ये भी शुभ तिथि पर अगर आप करते हैं तो सर्वोत्तम होता है। अंत में एक लोटा जल भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है। ध्यान रखना हरिराय जी आपके जीवन में धन संपदा ही बढ़ाती है। यदि आप भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करते हैं तो ये दूसरा उपाय भी आप कल कर सकते हैं। शुक्रवार के दिन देखिए तीसरा उपाय आपको करना है। आपको क्या करना है, एक दीपक तैयार करना है। दीपक का पार्टी का भी ले सकते हैं या तो आप माटी का दीपक भी ले सकते हैं। लंबी बातें का प्रयोग करना है। लाल रंग की बातें आपको उसके अंदर लगाना है, शुद्ध घी उसके अंदर भरना है और ये दीपक लंबी बाती का ये दीपक आपको बेलपत्र के पेड़ के नीचे आपको अर्पित करके आ जाना है। मुख जो होगा वो उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए। इस प्रकार से ये दीपक लगाने से घर के क्लेश दूर होते हैं, सुख समृद्धि बढ़ती है, वैभव बढ़ता है। तो इस प्रकार से ये तीसरा उपाय आप कर सकते हैं। विशिष्ट नीतियों पर करते हैं तो लाभकारी होता है। पूर्णिमा पर कर ले, प्रदोष पर करें, अष्टमी तिथि पर कर ले या किसी अन्य बड़ी तिथि पर आप कर सकते हैं। अब चौथा उपाय देखिए। चौथा उपाय है धन संपदा की कामना करते हुए आप ये उपाय कर सकते हैं। मात्र एक कमलगट्टा लेना है। देखिए कमलगट्टा यदि आपके पास नहीं है तो पूजन सामग्री वाली दुकान पर आसानी से मिल जाता है। कमलगट्टा आपको एक रुपया दो रुपये में आपको कमलगट्टा मिल जाएगा। मात्र एक कमलगट्टा आपको लेना है। ये कमलगट्टा बहुत ही खास होता है क्योंकि कमलगट्टा जो है भगवान शिव के ऊपर अर्पित करने से धन संपदा की प्राप्ति होती है। क्या करना है, तांबे के पात्र के अंदर जल लेना है, एक कमलगट्टा लेना है और आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना है। शुक्रवार के दिन सुबह से लेकर रात्रि तक जब आपकी इच्छा हो तब आपके उपाय कर सकते हैं। आपको क्या करना है, भगवान शिव के सामने ही कमलगट्टा जल के अंदर डालना है और वापस से कमलगट्टा आपको निकाल देना है और उसके बाद ये कमलगट्टे मिश्रा जी हैं जो जल है ये आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। श्री शिवाय नमस्ते हुए जिसे कमलगट्टा मिश्रित जल आप भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करते हैं, वैसे ही धन संबंधित परेशानियां दूर होती है। आपके जीवन में धन के स्रोत खोलते हैं तो ये उपाय भी आप कर सकते हैं। और अंत में जो कमलगट्टा आपने निकाला था वो आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है और महाउपाय होता है। चारों उपाय बहुत ही खास है। जो उपाय आपको लगता है आप कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी चीज समझ में नहीं आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्ते, हर हर महादेव।